हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मजे में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपकी लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट? और आज के इस रीडिंग में हम देखेंगे आपके पर्सन की current feelings आपके लिए वो क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, ठीक है? एकदम हैप्पी रहना है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक करने से एनर्जीज एक्सचेंज हो जाती है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। गाइड करिए यूनिवर्स। Personal Reading के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर message कर सकते हो, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी call कैसे बुक करनी है, ठीक है? गाइड करिए यूनिवर्स। इस वक्त मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की फीलिंग्स मेरे व्यूअर्स के लिए क्या है, current feelings बताएँ। टोटलिटी है ये पर्सन जैसे कि आपके साथ इस, इस वक्त ये पर्सन आपसे बात करने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है? आप इस रिश्ते से होप्स रख सकते हो क्योंकि ये पर्सन आपको करंट पे उसी नजर से देख रहे हैं क्योंकि चेंज लाना चाहते हैं। नंबर फाइव है यहाँ पे, नंबर टू है, बहुत ज्यादा मिसिंग एनर्जीज है। और करंट पे ये पर्सन जैसे कि जो है आपके इस रिश्ते का सिचुएशन, उस सिचुएशन को करंट एनर्जीज को चेंज करना चाहते हैं, ठीक है? इस नेगेटिव एनर्जी से आपके पर्सन बहुत ज्यादा परेशान हो चुके हैं, अब इनको ये नहीं सहा जाता, ठीक है? क्योंकि भले ही आपसे कितना भी दूर रहे, भले ही आपको कितना भी नफरत दिखाए, लेकिन ये पर्सन आपको सोचने से दूर नहीं भाग सकते, ठीक है? ये ट्वेंटी फोर सेवन, ये ट्वेंटी फोर सेवन आपको सोचते रहते हैं, दिल दिमाग सबकॉन्शियस माइंड में सिर्फ आप चलते रहते हो और इनका दिमाग काम करना बंद कर देता है। इनको कुछ भी करने का दिल नहीं करता है अगर आप इनकी लाइफ में नहीं हो तो। ये पर्सन करंट में आपको लेके बहुत ज्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं और जितना जितना ये आपके पास आने का, आपसे बात करने के बारे में सोचते हैं, उतना उतना इनको आपकी तरफ से बहुत ज्यादा नाराजगी, गुस्सा दिखाई दे रहा है, ठीक है? इस पर्सन ने जैसे कि आपको दुनिया के लिए छोड़ा था, अपने घर वालों के लिए छोड़ा था और जैसे कि अपनी रिस्पेक्ट के लिए छोड़ा था, आपको नो कांटेक्ट दिया था। आपको ये पर्सन यही बताते हैं कि देख तुझसे शादी करूँगा तो बहुत ज्यादा मतलब सब लोग डिस्टर्ब हो जाएँगे, सब लोग, किसी को भी अच्छा नहीं लगेगा। ऊपर से इनके घर वाले कहते हैं कि love marriage तो कर ही नहीं सकता है, love marriage अलाउड ही नहीं है, बहुत ज्यादा रूड लोग हैं इनके घर वाले। तो ये अपने घर वालों से डरते हुए दिखाई दे रहे हैं और ऐसा ही कुछ एक्सक्यूज, ऐसा ही कुछ एक्सक्यूज इस पर्सन ने आपको दिया कि मेरे पापा ऐसे, मेरे मम्मी ऐसी, मैं क्या करूँ, मैं तो तुझसे बहुत प्यार करता हूँ। और आपको इस पर्सन का बहुत ज्यादा गुस्सा आया है क्योंकि अगर तू उनसे प्यार करता है तो मुझसे क्या करता है, और अगर मुझसे प्यार नहीं करता था तो इतना टाइम तो मैंने, तो इतना टाइम तू कर क्या रहा था, ठीक है? आपका बहुत दिल करता है इस पर्सन को ये सब कुछ ऐसे बोल के दिखाने का, लेकिन आप अपने फीलिंग्स पे कंट्रोल कर लेते हो। आपको लगता है कि अब अगर आप ऐसा कुछ बोलोगे तो हो सकता है कि ये पर्सन फिर से पास्ट की बातें लेकर पक-, पास्ट की बातें पकड़ कर बैठ जाए और फिर से और ज्यादा बड़ा वाला झगड़ा करे, आपको ऐसा लगता है। लेकिन जो कि आपके पर्सन करंट में आपसे डर रहे हैं, ठीक है? क्योंकि इनको पता है कि उन्होंने आपके साथ गलत किया है और जो कि इनको नहीं करना चाहिए था। और आपका ऐसे है कि आप इस रिश्ते के पास्ट की बातें भुला नहीं पाते हो और आप जो कि बहुत ज्यादा सैड एनर्जीज में हो, आपका दिल टूटा हुआ है और आपको लगता है कि आपकी जो जिंदगी आपके पर्सन ने बिखर कर रख दी है, ये जिंदगी पता नहीं कब ठीक होगी, ठीक है। आप आज भी इस पर्सन का इंतजार कर रहे हो, लेकिन आपके पर्सन को लग रहा है कि शायद आप जो कि अभी इनको माफ करने में इंटरेस्टेड हो ही नहीं, ठीक है। गिल्ट है यहाँ पे, इनको गिल्ट है आपके साथ गलत करने का, इनको गिल्ट है आपको छोड़कर किसी और को चूज करने का। और अभी भी जो कि ये सिर्फ सोचते हैं लेकिन बात नहीं करते हैं, गोइंग विद द फ्लो है यहाँ पे। मतलब कि अगर इनका करंट में बात करने का दिल कर रहा है, ठीक है, अब ये क्या करेंगे, अगर आपको block कर कर रखा है तो अनब्लॉक कर देंगे और ऐसे ही छोड़ देंगे, अपने दिल की फीलिंग्स आपको बताएंगे नहीं, या तो ये मिस call दे देंगे लेकिन आपको, अ, call कर कर मतलब सब कुछ बोलेंगे नहीं, call कर कर बोलना चाहिए ना, तो ये आपको फीलिंग्स नहीं बताएंगे, ये सिर्फ आपको याद दिलाएंगे कि हाँ मुझे तेरी बहुत याद आ रही है। ये इस तरह के एनर्जी में आपके पर्सन करंट में है, ठीक है। इनको ये पता है कि गलत किया है तो इस गलत की सजा तो इनको भुगतनी पड़ेगी। सजा यही है कि ये पर्सन मेंटली डिस्टर्ब है, स्किज़ोफ्रेनिया का कार्ड है यहाँ पे, ये जो कि बैलेंस कर करके थक चुके हैं, ये अपनी जैसे कि अपनी फैमिली में और आप में, या तो आपकी फैमिली और इनकी फैमिली, इन दोनों को बैलेंस कैसे करना है इनको नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है। आप दोनों में से कोई एक है जो कि चाहता ही नहीं है ये रिश्ता बने, या तो आपकी फैमिली इस रिश्ते को पसंद नहीं करती है या तो आपके पर्सन की फैमिली नहीं चाहती है, तो जिस वजह से आपके पर्सन को नहीं समझ में आ रहा है कि इस बर्डन से मैं बाहर निकलूं कैसे, और आपको तो चूज करना है लेकिन आपको ये बताओ कैसे। आपके पर्सन कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि और एरीज, लियो, सजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि के हो सकते हैं, ठीक है। Number two four six seven eight nine five आपके आपके पर्सन का बर्थ डेट हो सकता है। करंट में आपके पर्सन आपको लेके दिल से एफर्ट्स लगाना चाहते हैं, लेकिन ये डर रहे हैं आपसे, इस तरह से बोल सकती हूँ, ठीक है। इनके अंदर बहुत ज्यादा अकेलापन है और ये आपके साथ पॉलिटिक्स खेल रहे हैं, ठीक है। अकेलापन है लेकिन ये बताते नहीं है, और जैसे कि खुश दिखाते हैं, बहुत ज्यादा खुश है अपनी जिंदगी में, लेकिन वो रियलिटी में बहुत ज्यादा सैडनेस से गुजर रहे हैं, ठीक है। ये जैसे कि खुद अपने लिए जस्टिस का इंतजार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इनको लग रहा है, आपको जैसे लग रहा है कि आपके साथ गलत हुआ है, लेकिन आपके पर्सन को लगता है कि इन्हीं के साथ गलत हुआ है, इन्हीं के जैसे कि इमोशंस का फायदा उठाया गया है, इनके घर वालों ने इनको जैसे कि इमोशनल ब्लैकमेल कर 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 आपसे दूर कर दिया है, ठीक है। इनके घर वाले इनका माइंड डिस्टर्ब करते हैं, इनके घर वाले इनके माइंड में नहीं नहीं वो गलत बातें डालते हैं आपके खिलाफ कि ये पर्सन आपको आपसे दूर ही रहे, ये आपको अपनाए नहीं, और इनको ये जो बुरा लगता है ना, ये बुरा भी ना लगे, इनको जो कि अच्छा लगना चाहिए कि आपको छोड़कर इस पर्सन ने कुछ गलत काम नहीं किया है। ऐसी एनर्जीज आपके पर्सन के दिमाग में डाली जाती है, लेकिन फिर भी आपके पर्सन इन बातों को अपने दिमाग से निकाल नहीं पाते। भले इनको कोई कितना भी बोले, लेकिन इनको पता है कि इस रिश्ते में जो भी नो कांटेक्ट आया है और आप दोनों जो भी दूर हुए हो, इसका रीजन सिर्फ और सिर्फ आपके पर्सन है। आपने कभी भी गिव अप नहीं किया था, आपके पर्सन भी इस रिश्ते पे गिव अप नहीं करना चाहते, ठीक है। लेजीनेस का कार्ड यही शो करता है कि आपके लिए एफर्ट्स डेफिनेटली लगाएंगे, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है।
यहाँ पे करंट एनर्जीज में है कि लेजीनेस है तो मतलब इस वक्त बैठकर आपका इंतजार करते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपके बारे में सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं और ये ऐसे सोच रहे हैं, घर वालों की सुनो कि आपकी सुनो, घर वालों घर वाले सही कह रहे हैं कि आप सही कह रहे हैं और मेरे लिए क्या सही होगा। करंट में इस तरह से सोच रहे हैं बैठे बैठे, ठीक है। इस वक्त आपके लिए एफर्ट्स नहीं लगा रहे, ठीक है। बहुत सारे लोगों के पर्सन आपको अनब्लॉक करके छोड़ देंगे और देखेंगे कि क्या आप खुद होकर उनसे बात करते हो। आपके साथ बहुत ज्यादा कनेक्टेड है ये पर्सन, ठीक है। सोल कनेक्शन है आप दोनों का। Long distance is a reason for no relationship. हो सकता है कि आप में से कुछ लोग लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो, जिस वजह से भी हो सकता है कि इनके परिवार वाले आपके साथ इस पर्सन का रिश्ता नहीं होने देना चाहते। आपकी इंट्यूशंस भी आपको बताते हैं कि यस ये पर्सन आपसे प्यार बहुत करता है, लेकिन यही है इनके घर वाले ही है जो कि इनको आपसे दूर करने पर लगे हुए हैं। स्ट्रिक्टली फॉलो रूल्स, जैसे मैंने बोला ये पर्सन के घर में बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टली रूल्स फॉलो कराए जाते हैं। जैसे कि सबसे पहला सबसे पहला रूल्स कि घर में love marriage अलाउड है ही नहीं। हो सकता है कि इनके भाई या बहन ने पहले love marriage करी थी तो उनके साथ भी कुछ अच्छा बिहेवियर इन लोगों ने किया नहीं है, तो आपके पर्सन के दिमाग से वो बातें जाती नहीं है और वो जैसे कि अपने घर वालों की मर्जी से चलने की कोशिश करते हैं। ग्रेट न्यूज है, और वो जैसे कि अपने घर वालों की मर्जी से चलने की कोशिश करते हैं। ग्रेट न्यूज आपके पास आ रही इस पर्सन की तरफ से। लीगल कॉम्प्लिकेशंस, अगर आपके पर्सन आपको करंट में कह रहे हैं कि वो अपने वाइफ को या हस्बैंड को डिवोर्स देकर आपसे शादी करना चाहते हैं, तो करंट में हो सकता है कि लीगल कॉम्प्लिकेशंस आ रहे हैं, ठीक है। कंट्रोलिंग फैमिली, इनकी फैमिली बहुत ज्यादा कंट्रोलिंग होने की वजह से भी ये पर्सन जो कि आपके लिए इस वक्त एफर्ट्स नहीं लगाते, ठीक है। अभी उनके कंट्रोल से बाहर निकालने बाहर निकलने के लिए एफर्ट्स लगाएंगे। जो भी लीगल कॉम्प्लिकेशंस है उसको मतलब पहले खुद फेस करेंगे, कॉम्प्लिकेशंस को ये पहले सॉल्व करेंगे और उसके बाद ये आपके साथ सक्सेसफुल marriage करेंगे। आपके पर्सन का ये थॉट्स है, ठीक है। Family members not wants you, जैसे कि मैंने आपको पहले कार्ड से बताया था कि हो सकता है कि इनके घर वाले आपको चाहते ही नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी जो है आपके पर्सन डेफिनेटली ग्रेट न्यूज लेकर आपके पास आएंगे और सक्सेसफुल marriage आपके साथ करेंगे, ठीक है। करंट में angel सबको ये बता रहे हैं, तो भले आपके पर्सन करंट में जो भी नेगेटिव एनर्जीज आपको देते हैं, आपको उसके ऊपर फोकस नहीं करना है, ठीक है। आप सिर्फ फोकस करो angel गाइडेंस पर। एंजल्स क्या कह रहे हैं, आपका इस पर्सन से शादी होगा मतलब होगा, ठीक है। तो यस, यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे message कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी, call कैसे बुक करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।